देव से व्याकरण है क्या व्याकरण इसी की बात कर लें से तेन सब्दों चे मिले के बना है वी पलस आ पलस करण व्याकरण सब्दों वी पलस आ पलस करण विकार्थ होगा विशेश आ करथ होगा आबध और करण यानि करने वाला यानि विशेश रूप से आबद करने वाला या विशेश रूप से बादने वाला कहने का मतलब जो बासा को विशेश रूप से नियमों में बान देता है वोई व्याकरना जो बासा को नियमों में बान देता है विशेज रूप से नियमों में बान देता है वोई व्याकरन यह तोगी व्याकरन की परिवासा और इसके बाद बाद आते हिंदी व्याकरन की रचना कार कि हिंदी व्याकरन की रचना किसने की हिंदी व्याकरन की रचना कार को में तो हिं ये हिंदी व्याकन के रचनाकार है कामता प्रशाद गुरुजी इन कामता प्रशाद गुरुजी ने अपना जो हिंदी व्याकन लिखा है ना बार सरकार का प्रामानिक व्याकन और इन कामता प्रशाद गुरुजी के नाम पर बार सरकार ने 25 दिशंबर 1937 को डाक टिकट जार कर कम्प्लीट जो पूरा इंदिव्याकन है वो तीन भागों में बटाओ वो तीन भाग कौन-कौन से एक भाग होगा वन विचार तीन विचारों में वगते दूसरा भाग शब्द विचार और तीसरा भाग वक्त विचार है हैं पुरा इंदि व्याकर इन तीन भागों में तीन विचारों में वगते अपने को शुरुआत करनी है यहांसे रीग ना पहला टोपिक क्वान ही अ 박कE कि अब यहांसे बात करते हैं कि बल क्या होतें हैं एग तो हिंदी में अपने मुह से हम जो भी छोटी छोटा बोल सकते हैं न वह कहलाएगी द्वनी यानि हम कह सकते हैं कि बासा की सबसे छोटी उच्री तिकाई बराबर द्वनी है कर द्वनी का ही लिख द्वनी का ही लिखत रूप द्वनी का ही लिखत रूप द्वनि की हैं miał liquor यह मैं अवर में का लिखित रूप आप इसे बोल रहे हैं वह तो द्वनिय और आप मैं जब सबसे चोटी उच्रितिकाई दूरे में और इस ipa लिखित रूप रहे हैं तो यह भी कह सकते हैं 22 के से चोटी लेखी तिकाले कि यह सब चोटी लेखी तिकाले होगी यानि यहां से हम एक निश्कर्श निकालेंगे कि छोटे चोटा आप यह भी लिख सकते हैं रहे और चोटे से चोटा आप यह भी लिख सकते हैं हलंत रहीत भी हो सकता है और हलंत सहीत भी हो सकता है यानि इसमें स्वर का मेल है इसमें स्वर का मेल भी है यह है यह तो स्वर शहीत है और यह है यह स्वर रहीत है यानि सिद्धि से एक परिवासा अपने सामने आधी कि वर्ण है वो स्वर रहीत भी हो सकता है स्वर सहीत भी हो अऊपल लिखेत होनी हाँ सब्से चोटी ऊज़ित हो जाएगी सबसी चोटी लिखेत होगी वह वान चाहे वो पीषर रहीत है जाए वो पीषिमया भार बात प्रक्रां कि अक्सर क्या होता है में वर्ण अलागों अक्सर अलागों इसका सवेख मार्ण करण अक्सर कहलाता है या तो जो ग्यारे श्वर है वो अक्सर कहलाएंगे या फिर जो श्वरांत व्यंजन है ऐसा कोई भी व्यंजन जिसके अंत में स्वर आ रहा हो वो अक्सर कहलाएगा यानि यहां से हम एक प्रिवास निकाल सकते है कि जो अक्सर होगा वो कभी भी स्वर रहीत नहीं हो सकता वो हमेश्या स्वर शहीत ही होगा या तो वे स्वर हम स्वर होगा या फिर कोई ऐसा विंजन होगा जिसमें स्वर कमेल होता हो ये दो अलग लग प्रिवास होगी कि वर्न है वो स्वर शहीत भी हो सकता है लेकिन अक्सर हमेशे अस्वर सहीत ही होगा यानि हम जैसे बोल देता हैं कि आद्धा अक्सर अक्सर अद्धा नहीं होगा अद्धा नहीं हो सकता है अक्सर कभी अद्धा नहीं हो सकता है क्योंकि अक्सर हमेशे अस्वर सहीत होगा जैसे यहां से किसना है था ये पुछा जा रहा था ये शब्द है जोथ्षना पुछा गया था कि जोथ्षना किस प्रकार का शब्द है चार ओप्सन लिख़्े हुए थे एक अक्सरी यानि एक अक्सर वाला दिवी अक्सरी यानि दो अक्सर वाला त्री अक्सरी यानि तीन अक्सर वाला और पंचा अक्सरी यानि पांच अक्सर वाला हम क्या करने इसमें काउंट करेंगे सिदे सिदे तो एक, दो, तीन, चार, पांच, पंचा अक्सरी अक्सर, अक्सर के बात करनी है, स्वर्षाहित ही होगा के वल, दो ही है, एक, दो, अक्सर दो ही है, दो में स्वर का मेले, दिवी अक्सरी सब्द, बात करें वरन की, वरन इसमें पांच है, क्योंकि वरन स्वर्षाहित भी होगा, वरन स्वर्षाहित भी होगा, तो वरन पांच इक, दो, तीन, चार, पांस, ये होगा आप वन और अक्षर में? कि वन स्वर रईत भी हो जकता है, स्वर साहित भी हो सकता है, लेकिन अक्षर हमेश्यां स्वर साहित ही होगा. ये तो सिद्धी सी बात कि हमने, कि दवनी जो कि वासा के सब से जो स्वर या शुरांत वयंजन ऐसा कोई भी या तो स्वर हो या जिसके लाश्ट में ऐसा कोई भी वयंजन जिसमें स्वर का मिलो हो अब बात आती है वह वर्ण के भेद वो तो बहन के प्रिवासा होगी बहन के भेद तो हिंदे में बहन के दो ही भेद है वो दो भेद कौन कौन से एक स्वर और एक भेदे कुल मिला के यह दिया हम बात करें तो 44 हिंदे में बहन होंगे जिन में 11 स्वर 33 हिंदे इन दोनों वेदों कमें डिटेल से पढ़ना है तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी स्वर क्या होगे क्या स्वर ऐसी कोई भी धवनी जिसके उच्चारण में उच्चारण के आधार पर बात करनी है एसी कोई भी धवनी जिसके उच्चारण में आवा निर्बाधित रूप से बाहर निकर जाती है जिसके उच्चारण में आवा निर्बाधित रूप से बाहर निकर जाती है यानि जो अपना स्वरियंतर है कहीं में नहीं टकराती है निर्बादित रूप से बाहर निकल जाएगी व्यंजन में स्वर में यही अंतर है वैस कि व्यंजन में अवा बादित ओकर बाहर निकलती है स्वर में निर्बादित बाहर निकलती है हम बोल के देखेंगे ए स्वर यंत्र पर हवा कहीं ने टगराईगी हम बोलेंगे टै कै गै कोई भी विंजन बोलेंगे हवा टगराएगी तो स्वर जिनके उच्छान में अवा निरबादीत रूप से बाहर निकल जाती है वो स्वर कहलाते हैं जिनके उच्छान में अवा बादीत होकर बाहर निकलती के वो वेंज़ल पहलाद में अब सवर हैं कितने हीं इस वर हैं कितने तो हिंदे में इस वर चलेंगे या हमने बात की गयार can होते हैं लेकिन 11 भी होते हैं और 10 भी होते हैं वो कैसे एंधर आ यी जो पूल री आ ये ओ यह यह लिख लिए अब लिखने की दरश्टे से हम काउंट करें तो एक दो तीन चार पांट च्छह साथ आठ नो दस गया रहे घार होगा लिखने की दरश्टे से लेकिन येँ बात करें उठ्चारन की, तो देखें उठ्चान में यह जो है न, रेड़ीशी, जब हम इसका उठ्चान करेंगे, तिसमें यह दमनी आएगी, रेक्ट परनी आएगी, और रे एक बेंचन है, तो उठ्चारन के द्रस्टेशे स्वर में काउंट नहीं होगा सट क्यान की द्रष्टे से अपने पास कि लेखन की द्रष्टे से गयारा उच्छान की दर से दसट अब यह जो मुख्रूप से दो प्रकार कि और एक होगा संयुक्त स्वर मूल स्वर यानि जो किसी के साहिता से नहीं बने है संयुक्त स्वर जो किसी दूसरे स्वर के साहिता से बने है यानि दो सवरों के मेरे से बने हुए स्वर तो कहला हैंगे संयुक्त स्वर और किसी के साहिता से नहीं बने है वो मूल स्वर तो मूल स्वर होते हैं चार ए ई उ रे यह चार होते हैं मूल स्वर किसी की साहिता से नहीं बने हैं अब बाद आते हैं सेंउत्स्वर की सेंउत्स्वर यानि की दो शवरों के मेल से बने हुए स्वर पलस स्वर दो शवरों के मेल से बने वे जो सवर हैं वो कहलाएंगे सेंगत सवर तो इसके भी आगे चलके दो भेद हैं अब वो दो भेद कौन कौन से इसका एक भेद तो हो जाएगा दीर्गशवर और इसका एक भेद होगा शंदीशवर मूल्शवर तो वो होगा जो किसी किसाहिता से नहीं बने है सेंक्षवर जो दो किसाहिता से बने है इसमें भी एक बेद दीर्गशवर एक बेद संदीशवर दीर्गशवर वो होगा जो दो शमान सवरों के मेल से बना है और संधी सवर वो होगा जो की दो ए समान सवरों की मेल से बनाए है समान सवरों की मेल से बनेवे सवर दिर सवर हैं ए समान की मेल से बनेवे सवर संधी सवर है अब देखो यहां हमने चार की तो बात कर ली यह चार सवर तो यहां पर आ चुके हैं मूल सवर में अब बच गए है साथ, साथ कौन-कौन से बचे वो देख ले, अब सबसे पहले हम बात करें इसकी अ, यह अ है, यह बना हुआ है ए पलस ए, बघ्दर आ, डोनों समान के मेर चे मेल से बना हुआ है देर्ग्षवर है, यसे प्रकार ई, पलस ई, बघ्दर परकार ई, संदिश्वर में आ जाएगा जैसे ए पलस एक के मेल से बनता है ए दो ए समान के मेल से बना हुगा है संदिश्वर कहला है ए पलस एक के मेल से बनता है यह भी संदिश्वर है ए पलस एक के मेल से बनता है ओ यह भी संदिश्वर है ए पलस उक के मेल से बनता है ओ यह भी संदिश Kya Pales ओक के मेरे से बनता है को यह होंगे 11 टीनर मीद एचार मोरें साथ सेउत सवर्ड़ अब सेंगट सवर्ण भी टीन है यह दिर्ग सवर्णन के मेरे सब C先 9 वर यह समान सवर्ण के मेंस बनियुए एक तुर बात हो कि उत्चारण के आधार पर यह अमने देख लिया कि उत्चारण के आधार पर श्वर मात्र दस नहीं क्योंकि रिर इस यह वह स्वर में चेट जाएगा तो उत्चारण के आधार पर एक वर्गीकरण होता है उठों के बनावट के आधार पर यह पुछा जाता है ओठों की बनावट के आधार पर शुरों का वर्गी करान ओठों की बनावट के आधार पर शुरोंगे दो प्रकार के वर्ताकार और ए वर्ताकार यह दो प्रकार के वर्ताकार नाम से पता लग रहे ऐसा कोई विश्वर जिसके उच्चान में उठों के आकरती गोल हो जाएगी वो वर्ताकार है जिसके उच्चान में उठों के आकरती गोल नहीं होती वो ए वर्ताकार है अब हम एक एक का उच्चान करके देखें जैसे श्च्चान है ए तो एक का उचान करेंगे उठ्ण के आकरती गोल नहीं होगी, ए वर्ताकार है, आ, आ में भी गोल नहीं होगी, ए वर्ताकार है, इ, इमें भी गोल नहीं होगी, ए वर्ताकार है, उ, उक का उचान करेंगे उठ्ण के आकरती गोल होजेगी, वर्ताकार है, उक के बाद उचान क औ्ठों के बना वात के आदार पर शोर के दो बेज वरता कार और वो था रजना क्या इता है complete elét़ पानद आते किसट बास अन्यों में इच्छ अब वा श्वर कि जो है किया की बनते हैं कि आ या cry कि निमन में से कौन सा स्वर वर्ताकार है निमन में से कौन सा स्वर वर्ताकार नहीं है या फिर दूसरा कि निमन में से कौन सा स्वर संधी स्वर है निमन में से कौन सा स्वर संधी स्वर है यह बने या फिर एक और बनता है कि निमन में से कौन सा स्वर कंठव वी है कौन सा कौन साधन तैंको इस ऑस्ट ये जो ऑरेकर है ना इस ऐंगे कि वेंजन के साथ जब हम पढ़ेंगे कि कुण सा वेंजन कुंभ भी चोड़ दिया अमने कि अ